कोरोना वायरस की वजह से पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था में गिरावट दर्ज की गई है और इसी वजह से भारतीय अर्थव्यवस्था में भी गिरावट देखने को मिल रही है और कोरोना वायरस का जो सबसे ज़्यादा प्रभाव अगर पड़ा है तो वो शेयर बाज़ार में पड़ा है, जिसकी वजह से शेयर्स के मूल्य में बहुत ही ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। लेकिन जहाँ एक ओर शेयर मार्केट में गिरावट देखने को मिल रही है, वहीं दूसरी ओर ये एक अवसर भी है। ये अवसर उन लोगों के लिए है जो शेयर बाज़ार में पैसा लगाने के बारे में सोच रहे हैं, यानी कि जो भी निवेशक शेयर मार्केट में पैसा लगाने चाहता है वो इस वक्त उनके लिए बहुत बड़ा अवसर है, क्योंकि अभी अगर शेयर के रेट डाउन चल रहे हैं तो जब सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाएंगी तो भविष्य में शेयर्स के जो रेट हैं वो भी धीरे-धीरे बढ़ते जाएंगे, उनके जो मूल्य हैं उनके मूल्यों में वृद्धि देखने को मिलेगी। तो ये बहुत बड़ा अवसर है निवेशकों के लिए। लेकिन जो लोग पहली बार शेयर बाज़ार में पैसा लगाने के बारे में सोच रहे हैं या फिर लगाना चाह रहे हैं, उनके लिए सबसे ज़रूरी है De mat account का होना। अगर किसी के पास De mat account नहीं है लेकिन वो व्यक्ति शेयर बाज़ार में पैसा लगाना चाह रहा है, इन्वेस्ट करना चाह रहा है शेयर्स में, तो उसके लिए सबसे ज़रूरी De mat account है। De mat account ठीक उसी तरीके से काम करता है जिस तरीके से एक बैंक अकाउंट काम करता है, जहां पर जितना भी ट्रांजैक्शन होता है, लेन देन होता है कैश का, पैसे का, वो सारा रिकॉर्ड उसमें होता है। तो इसी तरीके से De mat account भी एक तरीके से ऑनलाइन ट्रेडिंग का एक तरीका है, जिसमें आपका जो लेन देन होता है, जितना भी आप शेयर्स की ख़रीद फ़रोख्त करते हैं, वो सारा डिटेल आपके De mat account में होता है। तो ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म है शेयर्स को ख़रीदने का, यानी कि भौतिक रूप से अपने पास शेयर्स को रखने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले जो मैं बात कर रहा हूँ De mat account ओपन करने की, इसके लिए आप किसी भी ब्रोकर के यहाँ अपना De mat account खोल सकते हैं। लेकिन De mat account ओपन करने से पहले ज़रूरी है कि आप ब्रोकर के बारे में सही से जांच पड़ताल कर लें, कौन सा डिजिटल ब्रोकर है जो कि ऑनलाइन सुविधा प्रदान कर रहा है, De mat account खोलने की ऑनलाइन सुविधा दे रहा है, उसके ब्रोकरेज चार्जेस क्या हैं, ब्रोकर चार्ज क्या क्या है। बहुत सारे जो ब्रोकर्स हैं वो ब्रोकर चार्ज लेते हैं, यानी कि एक तरीके से ये आपका De mat account मेंटेन करने का एक तरीके से एनुअल चार्ज है। तो आप इसके बारे में पता कर लीजिए कि ब्रोकर चार्ज कितना है और इसके साथ क्या वैल्यू एडेड सेवाएँ भी दी जा रही हैं। तो इन सब के बारे में आप अच्छे से पता कर लें। कुछ ब्रोकर ऐसे भी मिल जाएँगे जो कि ज़ीरो ब्रोकरेज चार्ज रखते हैं, यानी कि ज़ीरो ब्रोकरेज चार्ज पे अकाउंट ओपन करने की सुविधा प्रदान करते हैं। तो आप इसके बारे में बहुत अच्छी तरीके से जांच पड़ताल कर लें और उसके बाद ही आप किसी भी ब्रोकर के यहाँ जो आपको ठीक लगे उसके यहाँ आप अपना De mat account खुलवा लें। इसके साथ साथ आप इसकी जो तकनीकी जानकारी है उसके बारे में भी अच्छे से पता कर लें कि कहीं ऐसा ना हो जो आपका निवेश है वो ख़तरे में पड़ जाए और आपको कुछ मौद्रिक रूप से हानि उठानी पड़ जाए। तो आप इसकी भी जानकारी, तकनीकी जानकारी रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्यों आजकल, क्योंकि आजकल देखने को मिल रहा है कि ज़रा सी असावधानी बरती और आपका नुकसान हो जाता है। तो आप इसके बारे में पता कर लें अच्छे से। अब इसके बाद आपको रजिस्टर्ड किस तरीके से करना है, यानी De mat account खुलवा रहे हैं तो आपको किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है अपना। तो इसके लिए जो भी डिजिटल ब्रोकरेज फर्म है आप उसके यहाँ ऑनलाइन अप्लाई कर दीजिए और जितनी भी आपसे डिटेल मांगी जा रही है वो सारी आप डिटेल दे दीजिए। इसके अलावा आपको केवाईसी की भी ज़रूरत पड़ेगी। केवाईसी के लिए कोई भी आईडी, जो पहचान की आईडी, जो भी पहचान के दस्तावेज़ हैं वो आप, जैसे कि आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, ये सब जो आईडी हैं इनकी ज़रूरत पड़ेगी। तो आप कोई भी दस्तावेज़ इसमें दे दीजिए और उसके बाद उसकी जांच पड़ताल की जाएगी। यानी कि एक केवाईसी के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है कि अपने कस्टमर के बारे में पूरी जांच पड़ताल करना। तो केवाईसी जब आप अपनी आईडी दे देंगे तो आपका भौतिक सत्यापन भी हो सकता है, यानी एक तरीके से जो ब्रोकर का एजेंट है वो आपके पास आएगा और उसका भौतिक सत्यापन करेगा। ओरिजिनल आपको आईडी दिखानी पड़ेगी। और या फिर ये भी हो सकता है कि भौतिक सत्यापन के बजाय ऑनलाइन सत्यापन हो जाए, ऑनलाइन वेरिफिकेशन हो जाए, यानी कि टेलीफोन के ज़रिए आपसे जो भी सूचना मांगी जाएगी वो आप अगर सही तरीके से दे देते हैं और एजेंट आपके सूचना देने से या आप, आपकी बातों से संतुष्ट हो जाता है, सारी सूचनाओं से संतुष्ट हो जाता है, तो फिर वो आपका जो केवाईसी की जो प्रोसेस है उसको कंप्लीट कर कर देगा। तो इस तरीके से जो आपका अकाउंट है, De mat account है, वो रजिस्टर्ड हो जाएगा। उसके बाद ये सारी प्रक्रिया जो केवाईसी की है जब पूरी हो जाएगी तो आप ऑनलाइन ट्रेडिंग करने के लिए तैयार हो जाएंगे। इसके साथ साथ ज़रूरी है आपको बैंक की डिटेल देना, बैंक अकाउंट की डिटेल भी देना ज़रूरी है, क्योंकि जो भी ट्रांजैक्शन होगा वो बैंक के माध्यम से ही होगा। तो इसलिए एक तरीके से आपको बैंक अकाउंट की डिटेल भी देना है। जब आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा तो एक आपको सारी डिटेल दी जाएगी, या ये कह सकते हैं कि एक तरीके से डीमैट से रिलेटेड जितनी भी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है, उसमें आपका आईडी है, आपके पासवर्ड वगैरह हैं, वो सारी चीज़ें आपको दे दी जाएंगी। और इसको आपको बहुत ही संभाल कर रखना है, क्योंकि जब भी आप कोई ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करेंगे, ट्रेडिंग करेंगे, ऑनलाइन ट्रेडिंग करेंगे, तो आपको आईडी और पासवर्ड की ज़रूरत पड़ेगी। तो आपको बहुत ही सावधानी पूर्वक इसको रखना है और किसी के साथ इसको शेयर नहीं करना है। तो इस तरीके से आपका De mat account ओपन हो जाएगा। इसके बाद जब आप ट्रेडिंग करेंगे, अगर आप नए हैं और आपको शेयर मार्केट के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है, तो आप एक बार में बहुत सारे अमाउंट का या ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट ना करें, क्योंकि आपको shares की बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं है। इसके लिए बहुत सारी वेबसाइट्स आती हैं, आप उन वेबसाइट्स में shares के बारे में जानकारी लीजिए और सारी कंपनी के जो प्रोफाइल्स है, shares के जो प्रोफाइल्स है, उसके बारे में चेक करिए कि कितना, किसका, कितना जो पास्ट में उनका जो रेट था वो कितना था और अभी यानी कि करंट में कितना है, पिछले कुछ सालों में कितना डिविडेंड दिया जा रहा है, क्योंकि अगर अच्छा डिविडेंड मिलेगा तो उसकी मार्केट वैल्यू भी बढ़ती जाएगी। तो आप एक तरीके से इसकी shares की पूरी एनालिसिस कर लें। तो इसके लिए आप बहुत सारी वेबसाइट्स की मदद ले सकते हैं। उन वेबसाइट्स की मदद के ज़रिए आप इसके बारे में अच्छे से जानकारी लीजिए और उसके बाद थोड़े-थोड़े shares खरीदिए। एक कंपनी के बहुत सारे shares ना ख़रीद कर आप शुरुआत में कुछ कंपनियों के थोड़े-थोड़े shares लीजिए, तो उससे आपका जो एवरेज आएगा वो एवरेज के हिसाब से आप फ़ायदे में रहेंगे। अगर आपने एक ही कंपनी के बहुत सारे shares ख़रीद लिए और उसके रेट्स अगर नहीं बढ़ते हैं और डाउन हो गए तो आपके लिए नुकसान साबित हो सकता है। तो इसलिए आप एक कंपनी के shares ना ख़रीद कर कई कंपनी के shares खरीदिए और शुरुआत में जब आप, जबकि आपको बहुत अच्छी नॉलेज नहीं है, बहुत अच्छी जानकारी नहीं है शेयर मार्केट के बारे में, तो आप थोड़ा-थोड़ा सा पैसा निवेश करिए। और जब आप निवेश करते रहेंगे, ट्रेडिंग करते रहेंगे, तो धीरे-धीरे आपको बहुत सारी जानकारी भी होती जाएगी। और इस तरीके से आप जब उसमें परफेक्ट हो जाएंगे, shares मार्केट शेयर मार्केट की बहुत अच्छी जानकारी हो जाएगी, तो आप फिर भविष्य में सही तरीके से निवेश कर सकते हैं। तो ये एक तरीके से बहुत शॉर्ट में De mat account के बारे में मैंने आपको जानकारी दी है कि किस तरीके से आप घर में बैठकर अपना De mat account ऑनलाइन तरीके से खोल सकते हैं, ओपन कर सकते हैं और फिर किस तरीके से ऑनलाइन ट्रेडिंग कर सकते हैं, ये सारी डिटेल है। तो मैं समझता हूँ कि आपको डीमैट के बारे में अच्छे से जानकारी मिल गई होगी और आप लोग अब आसानी से De mat account ओपन करा सकते हैं। Okay, thank you.